नमस्कार, स्वागत है दोस्तों आज की बड़ी खबरों में, जहाँ पर जानेंगे खड़गे और प्रियंका गांधी का बीजेपी पर और नीतीश कुमार पर जोरदार हमला, नवादा की घटना, डबल इंजन सरकार के जंगल राज का एक और प्रमाण। दोस्तों, इस समय की ताजा बड़ी खबर निकल के आ रही है। बिहार के नवादा में महादलित टोला पर दबंगों के हमले को लेकर कांग्रेस अध्यक्ष खड़गे ने बीजेपी और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर जोरदार हमला बोला। उन्होंने कहा कि बिहार के नवादा में महादलित टोला पर दबंगों का आतंक एनडीए की डबल इंजन सरकार के जंगल राज का एक और प्रमाण है। उन्होंने कहा कि बेहद निंदनीय है कि करीब सौ दलित घरों में आग लगाई गई, गोलीबारी की गई और रात के अंधेरे में गरीब परिवारों का सब कुछ छीन लिया गया। बीजेपी उसके सहयोगी दलों के दलित और वंचितों के प्रति घोर उदासीनता, उपेक्षा यहाँ पे देख सकते हैं दर्शा रही है नियत बीजेपी और जेडीयू की। प्रधानमंत्री मोदी हमेशा की तरह मौन है, नीतीश जी सत्ता के लोभ में बेफिक्र हैं और एनडीए की सहयोगी पार्टियों के मुँह में दही जम गया है। मल्लिकार्जुन खड़गे का बड़ा बयान दोस्तों आया। तो दूसरी तरफ़ एलओपी राहुल गांधी का ट्वीट भी आया, नवादा में महादलितों पर पूरा टोला जला दिया गया। दोस्तों 80 से ज़्यादा परिवार के घरों को नष्ट कर देना बिहार में बहुजनों के विरुद्ध अन्याय की डरावनी तस्वीर उजागर कर रहा है। ये घटना दोस्तों बिहार के नवादा में देखने को मिली है। आपको बताते चलें, इस पूरे मामले को लेकर लगातार एनडीए सरकार घिर रही है। राहुल गांधी ने कहा कि भाजपा और एनडीए के सहयोगी दलों के नेतृत्व में ऐसे अराजक तत्व शरण पाते हैं, भारत के बहुजनों को डराते हैं, दबाते हैं ताकि वो अपने सामाजिक और संवैधानिक अधिकार भी ना मांग पाएं। और प्रधानमंत्री का मौन इस बड़े षड्यंत्र पर स्वीकृति की मोहर है। दोस्तों, बिहार सरकार और राज्य सरकार को यहाँ पे लगातार राहुल गांधी घेर रहे हैं। दोस्तों, आप सभी को बताते चलें, एक देश एक चुनाव पे लगातार सियासत गर्मा गई है। इंडिया गठबंधन के पंद्रह घटक दलों ने तो मोर्चा खोल दिया है। एक देश एक चुनाव को कैबिनेट से मंजूरी मिलते ही सियासी हलकों में विरोध है। कांग्रेस सहित पंद्रह विपक्षी दल अब सामने आ गए हैं खुलकर। गौर करने वाली बात दोस्तों यह है कि टीडीपी मुख्य बीजेपी की सहयोगी पार्टी है, केंद्र में बहुत बड़ा योगदान है, सरकार चलाने में महत्वपूर्ण भूमिका टीडीपी की है, लेकिन अभी तक स्थिति स्पष्ट नहीं की है। सिर्फ़ मंजूरी देने से नहीं बन रही है बात, आगे की राह है और भी कठिन। वन नेशन वन इलेक्शन पर बीजेपी घिर रही है। चार राज्यों के चुनाव एक साथ करवा नहीं पा रहे और बातें वन नेशन वन इलेक्शन की कर रहे हैं। इमरान प्रतापगढ़ी कांग्रेस के सांसद हैं, इनका ये बयान आया दोस्तों। जम्मू कश्मीर हरियाणा में एक साथ चुनाव हुए, जबकि माना जा रहा था झारखंड महाराष्ट्र में चुनाव भी इन्हीं के साथ होंगे, लेकिन देख सकते हैं चार राज्यों में चुनाव करवा नहीं पा रहा चुनाव आयोग और एक देश एक चुनाव की बात सरकार कर रही है। यहाँ पे जबरदस्त हमला कांग्रेस सांसद इमरान प्रतापगढ़ी ने साधा।
साथ दोस्तों 21 सितंबर को आतिशी लेंगी दिल्ली के मुख्यमंत्री पद की शपथ, राष्ट्रपति मंजूरी के बाद तारीख तय। जी हाँ दोस्तों, दिल्ली में आम आदमी पार्टी की नई सरकार का शपथ ग्रहण समारोह होगा। उपराज्यपाल विनय कुमार सक्सेना ने राष्ट्रपति को अरविंद केजरीवाल का इस्तीफा भेजने के साथ 21 सितंबर को नई सरकार के गठन का प्रस्ताव भेजा था, जिसे मंजूरी मिल गई। शनिवार को आतिशी दिल्ली की नई सीएम के रूप में शपथ लेंगी। आतिशी के साथ मंत्रिमंडल भी शपथ लेगा। मंत्रिमंडल में ज़्यादा फेरबदल नहीं होंगे, सिर्फ़ दो नए चेहरे शामिल किए जा रहे हैं। दोस्तों, बताते चले यहाँ पे आतिशी को यहाँ पे मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार बनाए जाने के बाद शपथ ग्रहण जल्द से जल्द कराए जाने की आम आदमी पार्टी मांग कर रही थी, जिस पर दबाव में थे एलजी और एलजी ने जल्द ही मंजूरी भी यहाँ पे दे दी और 21 सितंबर दिन शनिवार को नए मुख्यमंत्री की शपथ लेंगी यहाँ पे आतिशी। दोस्तों, नेशन वन इलेक्शन को संसद से कैसे पास कराएगी मोदी सरकार, सामने है कई चुनौती, सत्तर सांसदों का वोट हासिल करना है चुनौती। जी हाँ दोस्तों, एक देश एक चुनाव पर कोविंद समिति के प्रस्ताव को मोदी सरकार ने मंजूरी दी है, लेकिन प्रस्ताव को मंजूरी देने के बाद अब सरकार संसद में विधेयक लाएगी और वहीं पर उसका असली टेस्ट होगा। बिल को संसद के ऊपरी सदन यानी राज्यसभा से पास कराने में सरकार को मुश्किलों का सामना नहीं करना पड़ेगा, लेकिन लोकसभा में लड़ाई मुश्किल दिख रही है। निचले सदन में जब वोटिंग की बारी आएगी तो सरकार को सत्तर सांसदों की ज़रूरत पड़ेगी जो उसके साथ खड़े रहें, लेकिन यहाँ पे दोस्तों यहीं पे पेंच फंस रहा है। इससे पहले दोस्तों वाईएसआरसीपी और बीजेडी ओडिशा के पूर्व सीएम नवीन पटनायक की पार्टी जो हमेशा मोदी सरकार के साथ खड़ी रहती थी, अब उसका रुख भी बदल गया है। जगनमोहन रेड्डी की पार्टी का रुख भी बदला नजर आ रहा है जब से टीडीपी ने सहयोग दिया है केंद्र सरकार को। देख सकते हैं दोस्तों, नंबर गेम का खेल है और बीजेपी बुरा फंसी है। नहीं दोस्तों, जैसे जैसे राहुल गांधी की लोकप्रियता बढ़ रही है, नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी जनता की आवाज को बुलंद तरीके से उठा रहे हैं, मजबूती से उठा रहे हैं, वैसे वैसे उनके खिलाफ जुबानी और वैचारिक हिंसा बढ़ रही है। प्रियंका गांधी उतर आई हैं राहुल गांधी के समर्थन में। दोस्तों आप सभी को बताते चलें, प्रियंका गांधी वाड्रा ने राहुल गांधी पर लगातार बीजेपी उसके सहयोगी दलों के नेताओं द्वारा जो अनर्गल, आपत्तिजनक, अमर्यादित बयान दिए जा रहे हैं उन पर चिंता व्यक्त की है। प्रियंका गांधी ने सवाल किया कि आज देश के करोड़ों दलितों, पिछड़ों, आदिवासियों और गरीबों की आवाज उठाना इतना बड़ा अपराध है कि भाजपा नेता यहाँ पर नेता प्रतिपक्ष को उनकी दादी जैसा हाल बना देने की धमकियाँ देने लगे हैं। गांधी बोली है लगातार एक के बाद हिंसक, अभद्र और ये अमानवीय बयान साबित कर रहे हैं कि इसमें आरएसएस बीजेपी की भी सहमति है। सुनियोजित ढंग से यह अभियान चलाया जा रहा है, लोकतंत्र को यहाँ पे खतरे में डाला जा रहा है। उससे भी ज्यादा खतरनाक है कि पीएम मोदी, गृह मंत्री शाह समेत समूचे आरएसएस बीजेपी नेतृत्व तो इसे साथ दे रहा है और अभी तक कोई कार्रवाई ना करना यही इशारा करता है। बीजेपी आरएसएस के लोग नफरत फैला रहे हैं, इनका मूल यहाँ पे मंत्र है लोकतंत्र को कमजोर करना। प्रियंका गांधी आरएसएस बीजेपी पे भड़क उठी दोस्तों। आप भी अगर सहमत है प्रियंका गांधी की बातों से तो एक लाइक वीडियो को जरूरी कीजिएगा। अगली अपडेट की ओर चलते हैं। हरियाणा चुनाव को लेकर कांग्रेस नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने यहाँ पे दोस्तों घोषणा पत्र जारी कर दिया है। कांग्रेस पार्टी का हरियाणा के लिए राष्ट्रीय अध्यक्ष की मौजूदगी में ये घोषणा पत्र जारी किया गया। जैसा कि दोस्तों दक्षिण के राज्यों में देखा गया, कांग्रेस ने चुनाव जीतने के बाद चुनाव के दौरान अपने घोषणा पत्र में दी गई सभी गारंटियों को एक एक करके समय अनुसार पूरा किया। वैसे ही यहाँ पे सात गारंटियां दी हैं हरियाणा में। 25 लाख तक का फ्री इलाज, पाँच सौ रुपये में गैस सिलेंडर, महिलाओं को हर महीने दो हजार रुपये। हरियाणा में कांग्रेस का जबरदस्त घोषणा पत्र। हरियाणा विधानसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस ने अपना घोषणा पत्र जारी किया है। दोस्तों सात गारंटियां गिनाई गई हैं और बड़े वादे किए गए हैं। पुरानी पेंशन योजना बहाल करने की बात भी की गई है कांग्रेस पार्टी द्वारा। और यहाँ पे दोस्तों दो लाख से ज़्यादा सरकारी नौकरी देने का वादा भी किया गया है कांग्रेस द्वारा कि सरकार बनने पर खाली पड़े पदों को भरा जाएगा। आपको बताते चलें दोस्तों, कांग्रेस ने हरियाणा को नशा मुक्त बनाने का भी संकल्प लिया है। यहाँ पे दिव्यांग बुजुर्गों को यहाँ पे छः हजार रुपये पेंशन आदि की बात भी कही गई है। देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे बीजेपी पर कांग्रेस का घोषणा पत्र हावी होता दिख रहा है। बीजेपी के घोषणा पत्र में इस प्रकार की कोई बातें नहीं की गई थी। ये थी दोस्तों आज की सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, ताज़ा अपडेट्स जो आप तक पहुंचाई हैं इस एक वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो एक लाइक जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों तक वीडियो जरूर पहुंचाइएगा, शेयर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।